हेलो एवरीवन, देख आया चंद्र गहना। देखता हूँ दृश्य अब मैं मेड़ पर इस खेत की बैठा अकेला। यह कविता है और इस कविता का नाम है देख आया चंद्र गहना। कविता में कवि प्रकृति के दृश्यों का वर्णन कर रहा है और वह चंद्र गहना नामक गांव को देख करके आया है और उसी गांव की सुंदर सृजनात्मक कल्पना यहाँ पर करके इस कविता को लिख रहा है। तभी वह कहता है कि मैं अभी चंद्र गहना गांव देख करके आया हूँ और वह एक खेत की मेड़ पर अकेला बैठ गया है और उस खेत को बहुत ही तन्मयता से देख रहा है, मन लगा करके देख रहा है। कहता है कि एक पीते के बराबर यह हरा ठिगना चना। चने के पौधे का यहाँ पर मानवीयकरण करके कहता है कि एक हथेली के बराबर मैं एक चने का पौधा यहाँ पर देख रहा हूँ। बांधे मुरैठा शीश पर छोटे गुलाबी फूल का, और उसने अपने जो उसका चने के पेड़ पे एक गुलाबी फूल आ जाता है उसकी तुलना साफे से की है। जो सिर पर मुरैठा बांधते हैं, साफा बांधते हैं, पगड़ी बांधते हैं, उससे वह यहाँ तुलना कर रहा है चने के फूल की। पास ही मिलकर उगी है बीच में अलसी हठीली। अलसी का एक पौधा उगाया है और उसे हठीली कहा है क्योंकि यह बिना उगाए ही उग जाती है, खरपतवार होती है, बिना उगाए ही उग जाती है। देह की पतली कमर की है लचीली। अलसी का पौधा जो होता है काफ़ी दुबला पतला सा होता है, उसकी तुलना भी यहाँ किसी मनुष्य से की है, किसी महिला से की है। और ये कह रहा है कि उसकी देह पतली है और कमर भी उसकी लचीली है क्योंकि उसका तना जो है काफ़ी दुबला पतला होता है। नील फूले फूल को सिर पर चढ़ाकर कह रही है, जो छुए यह दूं हृदय का दान उसको। उसका नीला जो फूल है उसको सिर पर रखकर कह रही है कि जो इस फूल को छुएगा, स्पर्श करेगा, उसे मैं अपने हृदय का दान प्रदान करूंगी या दान दूंगी। विशेष की बात करें तो यहाँ पर चने और अलसी के पौधे का मानवीयकरण किया गया है और भाषा अत्यंत सरल है और स्वाभाविक है। मानवीयकरण अलंकार का प्रयोग किया गया है। बीते के बराबर फूले फूल, इन दोनों में अनुप्रास अलंकार की छटा हम देख सकते हैं। द्वितीय स्टेंजा की बात कर रहे हैं। और सरसों की ना पूछो हो गई सबसे सयानी, हाथ पीले कर लिए हैं ब्याह मंडप में पधारी, फाग गाता मास फागुन आ गया है आज जैसे। सरसों के पौधे की तुलना किसी सयानी लड़की से की है जो शादी के मंडप में पधारी हुई है और उसने अपने हाथ पीले कर लिए हैं।
यहाँ पर फाल्गुन मास को ये कहा गया है कि वह शादी में आया हुआ है और फाग गा रहा है। फाग एक तरह का गीत होता है जो फाल्गुन के मास में गाया जाता है। फिर कवि कहता है, देखता हूँ मैं स्वयंवर हो रहा है, प्रकृति का अनुराग अंचल हिल रहा है। इस विजन में दूर व्यापारिक नगर से प्रेम की प्रिय भूमि उपजाऊ अधिक है। कहता है कि मैं, मुझे ऐसा लग रहा है कि शादी का कोई स्वयंवर हो रहा है और प्रकृति अपना प्रेमपूर्ण आंचल हिला रही है, वस्त्र हिला रही है। यानी उस स्वयंवर में वह खुश होकर के अपने सुंदर वस्त्र धारण करके आई हुई है। इस विजन में, इस एकांत में वह कहता है कि दूर व्यापारिक नगर से, जहाँ पर व्यापारिक होड़ा होड़ी से हम दूर बैठे हैं और प्रेम की प्रिय भूमि उपजाऊ अधिक है, यहाँ पर हमें अधिक हृदयों में जो है सहृदयता देखने को मिलती है, प्रेम की भावना हम अधिक देख पाते हैं क्योंकि यहाँ पर व्यापार कम है। जहाँ पर धन आ जाता है प्रेम में, वहाँ पर वे कहता है कि प्रेम की भावना कम हो जाती है। गाँव में इस तरह का जो है हृदयों में प्रेम की भावना अधिक है। कवि है कहता है यहाँ पर अनुराग अंचल और प्रेम की प्रिय दोनों लाइंस में अनुप्रास अलंकार है। तीसरे स्टेंजा में कहता है, और पैरों के तले है एक पोखर, उठ रही इसमें लहरियाँ, नील तल में जो उगी है घास भूरी, ले रही है वह भी लहरियाँ। कहता है कि मेरे पैरों के तले में एक तालाब है और उसमें लहरियाँ उठ रही हैं, लहरें आ रही हैं और उसके तले में नीली, नील तले यानी नीले रंग के तले में भूरी रंग की घास उग गई है और वह भी लहरा रही है। एक चांदी का सा बड़ा गोल खंभा आँख को है चकमकाता है, कई पत्थर किनारे पी रहे चुपचाप पानी। कहता है कि सूरज जो है उसमें दिखाई दे रहा है, जो चांदी जैसा दिखाई दे रहा है, जैसे चांदी का गोल खंभा हो। और कई पत्थर जो हैं तालाब के किनारे हैं और उन्हें देख करके यूँ लग रहा है कि वो चुपचाप पानी पी रहे हैं। प्यास जाने कब बुझेगी, चुप खड़ा बगुला डुबाई टांग जल में, देखते ही मीन चंचल ध्यान निद्रा तागता है। यहाँ पर कहता है कि बुगला अपनी टांग पानी में डुबा करके खड़ा है, जैसे ही उसे चंचल मछली दिखाई देती है और वह अपनी नींद से जाग जाता है और चट दबाकर चोंच में नीचे गले के डालता है और मछली को चुपचाप से उठा करके खा लेता है। एक काले माथे वाली चतुर चिड़िया श्वेत पंखों के झपाटे मार फौरन टूट पड़ती है भरे जल के हृदय पर। एक उजली चटुल मछली चोंच पीली में दबाकर दूर उड़ती है गगन में। कहता है कि एक काले माथे वाली चिड़िया जो है सफ़ेद पंखों के झपाटे मार करके और एक मछली को वहाँ से खा करके दूर गगन में, आकाश में उड़ जाती है। और यहाँ पर वह पूरा वर्णन कर रहा है, जो वातावरण है उसका सजीव चित्रण यहाँ पर कवि कर रहा है। नील तल, नील तल में लय वर्ण की आवृत्ति है और यहाँ पर अनुप्रास अलंकार को हम देख सकते हैं। चतुर चिड़िया में भी अनुप्रास अलंकार है। फिर फोर्थ स्टेंजा में और यहीं से भूमि ऊँची है जहाँ से रेल की पटरी गई है, ट्रेन का टाइम नहीं है, मैं यहाँ स्वच्छंद हूँ, जाना नहीं है। कहता है कि जहाँ मैं बैठा हूँ वहाँ पर रेल की पटरी है और अभी ट्रेन भी नहीं आएगी, इसलिए मैं यहाँ बिल्कुल स्वच्छंद हूँ, मुझे कहीं भी जाना नहीं है। चित्रकूट की अनगढ़ चौड़ी कम ऊँची ऊँची पहाड़ियाँ दूर दिशाओं तक फैली हैं, बांझ भूमि पर इधर उधर रीवा के पेड़ कांटेदार कुरूप खड़े हैं। कहता है कि यहाँ पर ऊँची ऊँची पहाड़ियाँ हैं जो चारों दिशाओं में फैली हुई हैं और उसके आसपास रीवा के एक पेड़ होता है जिसमें कांटे होते हैं और वो बिल्कुल कुरूप से हैं और यहाँ बहुत सारे लगे हुए हैं। यहाँ पर भी वातावरण का सजीव चित्रण किया गया है। ऊँची ऊँची शब्द में अनुप्रास पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है। फिर कहता है कि सुन पड़ता है मीठा मीठा रस टपकाता सुगे का स्वर, टेटे टेटे सुन पड़ता है वनस्थली का हृदय चीरता उठता गिरता सारस का स्वर टेटो टिरंटो टिरंटो मन होता है। कहता है कि यहाँ सुगे का स्वर जो है, सुगा होता है तोता, उसका स्वर सुनाई दे रहा है और जंगल का हृदय चीरता हुआ सारस का की जो वाणी है, जो वह टिरंटो टिरंटो बोलता है, उससे लगता है कि उड़ जाऊँ मैं पर फैलाए सारस के संग, जहाँ जुगलू जोड़ी रहती है हरे खेत में, सच्ची प्रेम कहानी सुन लूँ चुपे चुपे। वो कहता है कि मेरा भी मन करता है कि मैं सारस की जोड़ी जो है उसके साथ जाकर के जहाँ हरे खेत में वह रहती है वहाँ पर उनकी सच्ची प्रेम कहानी को चुपचाप बैठकर सुनूं। यहाँ पर यहाँ कवि का जो मन हो रहा प्राकृतिक दृश्यों को देखकर उसके बारे में बताया है कि मैं भी प्रेम की कहानी सुनना चाहता हूँ। जो सच्चा प्रेम होता है सारस का, उसकी कहानी वह सुनना चाहता है। यहाँ पर मीठा मीठा शब्द में पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है और भाषा जो है गद्यात्मक है। यहाँ पर सारस पक्षी के और सुग्गा के दो वर्णों जो पक्षी हैं उनका वर्णन किया गया है और कवि का मन सारस के साथ उड़ कर के वहाँ जाने को करता है जहाँ सारस रहते हैं, ताकि चुपचाप उनकी प्रेम कहानी को वह सुन सके। इस प्रकार से यह कविता जो है सरल भाषा में लिखी गई है और सहज गद्यात्मक भाषा का यहाँ पर प्रयोग किया गया है।
इसी तरह के और वीडियोस देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल बटन को प्रेस भी करना ना भूलें ताकि सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। इसी के साथ हम इकोनॉमिक्स और इंग्लिश विषय भी अपने चैनल पर पढ़ते हैं और जानकारी वाली हम जो वीडियोस हैं वो भी समय समय पर लेकर के आते रहते हैं, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.